एक बार एक हाथी जंगल में घूम रहा था। उसका कोई दोस्त या मित्र नहीं था, तो वह जंगल में दोस्त ढूँढने निकल पड़ा। सबसे पहले हाथी के सामने एक बंदर आ जाता है। तो हाथी बंदर से बोलने लगता है, बंदर भाई बंदर भाई, क्या तुम मेरे मित्र बनोगे? मेरा कोई भी मित्र नहीं है। इतना बोलते ही बंदर बोलने लगता है,
ओ ओ आई ई आ आ। हा, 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 तुम तो बहुत बड़े हो और मैं इतना छोटा हूँ, तुम मेरे मित्र कैसे बन पाओगे? और मैं तो पेड़ पे चढ़ सकता हूँ और मैं तो एक पेड़ से दूसरे पेड़ पे छलांग मारकर जा सकता हूँ, परंतु तुम ऐसा नहीं कर सकते, इसलिए मैं तुम्हारा दोस्त नहीं बन पाऊँगा।
इतना सुनकर हाथी वहाँ से चला जाता है। जंगल में घूमते घूमते उसके सामने एक खरगोश आ जाता है। तो वह खरगोश से बोलने लगता है, खरगोश भाई खरगोश भाई, क्या तुम मेरे मित्र बनना चाहोगे? हम दोनों बहुत मस्ती करेंगे। इतना सुनकर खरगोश बोलने लगता है,
नहीं, मैं तुम्हारा मित्र नहीं बन सकता, क्योंकि तुम कितने बड़े हो और मैं छोटा। अगर मैं तुम्हारे नीचे आ गया तो मेरी तो चटनी बन जाएगी। नहीं नहीं, जाओ यहाँ से।
इतना बोलकर खरगोश चला जाता है और हाथी वहाँ से निकल जाता है। ऐसे ही चलते चलते हाथी को एक लोमड़ी मिलता है। तो फिर हाथी लोमड़ी से बोलने लगता है, लोमड़ी भाई लोमड़ी भाई, क्या तुम मेरे मित्र बनोगे? हम दोनों बहुत मज़े करेंगे। इतना सुनकर लोमड़ी बोलने लगता है, अरे नहीं नहीं नहीं, मैं तुम्हारा मित्र नहीं बन सकता। तुम कितने बड़े हो और मैं कितना छोटा। हाँ, और तुम घास खाते हो, मैं मांस खाता हूँ। अगर खेलते खेलते कभी तुम मेरे ऊपर गिर जाओ तो मेरी तो चटनी बन जाएगी। नहीं नहीं। इतना सुनकर हाथी वहाँ से निराश होके निकल जाता है। तो सामने उसके एक मेढक आ जाता है। तो हाथी मेढक से बोलने लगता है, मेढक भाई मेढक भाई, क्या तुम मेरे मित्र बनोगे? हम दोनों मिलके बहुत मज़े करेंगे।
इतना सुनते ही मेढक बोलने लगता है, ट्र ट्र,
मुझे नहीं बनना तुम्हारा मित्र। मैं तुम्हारे नीचे आ जाऊंगा तो मेरा सारा कुछ निकल जाएगा। मुझे नहीं बनना। ट्र ट्र।
उसके बाद हाथी वहाँ से चलता जाता है, चलता जाता है। जंगल में घूमते घूमते उसे एक कुत्ता मिलता है। तो वह कुत्ते से बोलने लगता है, कुत्ते भाई कुत्ते भाई, क्या तुम मेरे मित्र बनोगे? हम दोनों बहुत मज़े करेंगे। इतना सुनकर कुत्ता बोलने लगता है, भौ भौ, मैं तुम्हारा मित्र नहीं बनूंगा। भौ भौ, तुम कितने बड़े हो। भौ भौ, अगर मैं तुम्हारे नीचे आ गया तो मेरा काम खत्म। भौ भौ, चलो चलो, जाओ जाओ यहाँ से, भागो। इतना सुनकर हाथी निराश होकर चला जाता है। उसके बाद अचानक देखता है कि जंगल के सारे जानवर वहाँ से भाग रहे होते हैं।
भागो अपनी जान बचा के भागो बचाओ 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 भागो भागो बचाओ बचाओ
भागो भागो, अपनी जान बचा के भागो।
भागो भागो
भागो
भागो अपनी जान बचा के भागो बचाओ भागो अपनी जान बचा के भागो बचाओ।
अपनी जान बचा के भागो।
तभी हाथी कुत्ते से पूछने लगता है, कुत्ते भाई कुत्ते भाई, सब ऐसे भाग क्यों रहे हो, क्या हो गया? तभी वह कुत्ता बोलने लगता है, भौ भौ, पीछे हमारे एक शेर पड़ा है जो हम सबको खाना चाहता है। भौ भौ, अपना जान बचाकर भागो, भौ भौ। इसके बाद हाथी बाघ के पास जाता है और बोलने लगता है, शेर भाई शेर भाई, क्या तुम सबको खाना चाहते हो? ये बहुत गंदी बात है, हम सब एक साथ मिलकर रह सकते हैं एक दोस्त की तरह। तभी बाघ बोलने लगता है, मुझे नहीं बनना किसी का मित्र, मेरे सामने तो जो भी आता है वो मेरा खाना लगता है। इतना बोलकर बाघ हाथी पे झपट्टा मारता है तो हाथी अपने सूंड से पकड़कर बाघ को बहुत दूर फेंक देता है। और उसके बाद हाथी सारे जानवरों से जाके बोलता है कि मैंने बाघ को मारकर भगा दिया, अब तुम निश्चिंत से इस जंगल में रह सकते हो। इसके बाद जंगल के सारे जानवर हाथी के मित्र बन जाते हैं और खुशी-खुशी रहने लगते हैं। तो बच्चों, सच्चा मित्र वही है जो मुसीबत में काम आए।